हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं एजुकेशन फॉर ऑल। तो आज हम लोग Nimcet 2020 का इंग्लिश क्वेश्चंस और उसके सॉल्यूशन सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो आज हम लोग Nimcet 2020 का इंग्लिश क्वेश्चंस और उसके सॉल्यूशन देखेंगे। तो इंग्लिश में टोटल 20 क्वेश्चंस आता है फ्रेंड्स, और एक क्वेश्चन जो रैंकिंग हिसाब से एक क्वेश्चन का 4 मार्क मिलता है, तो टोटल आपका 80 मार्क्स है फ्रेंड्स इसमें इंग्लिश का। तो अगर आप अच्छा से इंग्लिश को करते हैं फ्रेंड्स, इंग्लिश बहुत ही ईजी आता है, तो इंग्लिश में आप 80 आउट ऑफ 80, ठीक है, 80 आउट ऑफ 80 इजीली स्कोर कर सकते हैं इंग्लिश में, ठीक है। बस आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है, नाउन, वर्ब, और आपका रीडिंग स्पीड होना चाहिए, जैसे कि पैसेज राइटिंग आता है ये सब का, तो उसमें आपको रीडिंग अच्छा होना चाहिए और आपका मेंटलिटी, और वहाँ पर क्या फर्स्ट ऑफ ऑल आपका वहाँ पर एनालिटिकल एबिलिटी, रीजनिंग एबिलिटी जो रहता है ना फ्रेंड्स, उस टाइप का ही आपका पैसेज में भी चेक किया जाता है। तो अगर आपका वो अच्छा है तो आप इजीली इंग्लिश को इजीली सॉल्व कर पाएंगे और 80 आउट ऑफ 80 मार्क्स ले आ पाएंगे। तो मेरा जो 2020 का इंग्लिश में बहुत ही अच्छा गया था फ्रेंड्स, मेरा 80 आउट ऑफ 65, 70, 65 या 68 कुछ समथिंग आया था। आ, मेरा मार्क्स खाली पैसेज में कुछ काम आया था, ठीक है। तो इंग्लिश बहुत ही अच्छा गया था मेरा इंग्लिश पोर्शन तो, ठीक है। तो उसी का ऊपर में हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन 1 क्या गिरा था, 2020 का क्वेश्चन है, choose the correct expression of approval. Approval का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? तो करेक्ट एक्सप्रेशन फॉर अप्रूवल है super, rotten, option A super, option B rotten, option C damn, option D hell. तो option A friends, option A super, ठीक है। अप्रूवल का करेक्ट ऑप्शन होता है super. Which of the following is a noun? Noun कौन इस ऑप्शन में से, option A B C D में से नाउन कौन सा है? केयरलेसनेस, केयरलेस, केयरलेसली या फिर केयरिंग। ऑब्वियसली फ्रेंड्स केयरलेसनेस, ठीक है, केयरलेसनेस एक नाउन होता है, ठीक है। तो मैं noun, verb, adverb, noun, verb, ये सब प्रीपोजिशंस ये सब पूछा जाता है फ्रेंड्स, तो उसके ऊपर में भी आपको मैं वीडियो बना के प्रोवाइड, प्रोवाइड करूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चंस हम लोग देख लेते हैं किस टाइप का आए थे, फिर उसी के टॉपिक बाय टॉपिक के बेस करके मैं आपको सभी टॉपिक नाउन, वर्ब, प्रीपोजिशंस, ठीक है, उसके ऊपर में भी आपको चैप्टर वाइज डिस्कस करके आपको समझाऊंगा और उसके में, उसमें भी आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, ठीक है, नाउन का, वर्ब का, प्रीपोजिशन का, जो भी क्वेश्चन आया था। क्वेश्चन 3 क्या था? क्वेश्चन 3 है choose the words that accurately signifies a student who avoids attending class, ठीक है फ्रेंड्स, जो स्टूडेंट एक्यूरेटली अवॉइड करता है अटेंडिंग क्लासेस, क्लासेस को अटेंड नहीं करता है, उसको फ्रेंड्स क्या बोलते हैं? डिलीजेंट, कलॉस, मोरोस या फिर ट्रॉन्ट।
Obviously friends option D truant, ठीक है, ऑप्शन डी है ट्रॉन्ट, ये वाला इसका सही ऑप्शन है। Identify the type of error in the following sentence. Identify the type of error in the following sentence. Some of the books were destroyed. तो some of the books were destroyed क्या है फ्रेंड्स? सिंटेटिकल एरर, सिनेटिकल एरर है, पंचुएशन एरर है, ग्रामेटिकल एरर है या फिर कॉन्फ्लिक्टिंग एरर है? बताइए बताइए बताइए। ये फ्रेंड्स पंचुएशन एरर है, ठीक है। Some of the books were destroyed, यहाँ पर पंचुएशन एरर दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, तो ये वाला ऑब्वियसली पंचुएशन एरर होगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो ये वाला Nimcet 2020 का चार क्वेश्चन है, और भी हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे। तो मेरे वीडियो के साथ जुड़े रहिए, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।